ओम साई राम, कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक होंगे। ये तैयारी हो रही है, हम लोग शिरडी जाएंगे अगर बुलावा हुआ तो। टिकट तो ले लिए हैं और उसी के लिए शॉपिंग भी हुआ है। सरोजनी नगर मार्केट गए थे। वैसे तो ज़्यादा कुछ नहीं ले पाए, थोड़ा बहुत ही सामान लिए हैं। और तैयारी मतलब सामान दिखा रही हूँ क्या क्या लाए हैं। और लेने कुछ गए थे, ले कुछ लिए। वैसे तो विंटर के सामान लेने गई थी और मैं अपने लिए हाफ स्लीव सूट लेने गई थी। फुल तो मेरे पास कई सारा है और वो पहनने में बहुत दिक्कत होती है तो, लेकिन अभी सर्दी का मौसम है, वैसे भी आजकल मार्केट में कॉटन में है ही नहीं हाफ स्लीव का, और जो भी मिला फुल में ही मिला है, तो मजबूरी में ले ली हूँ। सामान वैसे भी नहीं मिल रहा था। और तैयारी कर रही हूँ, लेकिन मुश्किल है जाना, क्योंकि जैसे बता रही हूँ मेरी बेटी का चोट लग गई है तो उसका टाँका लगा था तो अभी सूखा ही नहीं है, बारह दिन हो गए हैं और अब अब हम लोग को दो तीन दिन ही बचा है जाने के लिए। तो देखिए जा पाती हूँ कि नहीं जा पाती हूँ, लेकिन सोचा धीरे धीरे तैयारी कर लेते हैं। जिस दिन जाएंगे उस दिन भी अगर डॉक्टर बोल देते हैं कि अब जा सकते हैं तो हम लोग सामान भी पैक कर लेंगे, और अगर डॉक्टर ने कहा तो चले जाएंगे। तो ये मतलब कुछ भी बहुत सारा लिस्ट लेके गए थे, लेकिन नहीं ले पाई। ये बस मेरी बेटी ड्रेस ले ली है ऊनन का, और अपने लिए पर्स ली है और जूता ले ली है। और छोटी बेटी के लिए भी कुछ नहीं मिला पास के मार्केट में। देखिए अभी एक दो दिन है तो टाइम मिलेगा तो फिर वहाँ जाऊँगी छोटी बेटी के लिए लेने के लिए लूज कपड़े, जिप वाले जैकेट वगैरह जो भी है। अभी एक ही जैकेट ऐसी ले ली हूँ। ये मैं अपने लिए ली हूँ, ये सब मैं कभी पहनती नहीं थी, लेकिन अब सोच रही हूँ पहनने के लिए। बैठे बैठे मेरा तीन साल से मैं बिल्कुल घूमना नहीं हो रहा है, तो वेट बहुत ज़्यादा गेन हो गया है, तो उसी की तैयारी में हूँ कि अब मैं ये सब पहन के, क्योंकि हाफ स्लीव पहनना अभी ठंड है तो मुश्किल है, और मतलब वैसे पहनना, नॉर्मल सूट पहनना बहुत दिक्कत हो रही है, क्योंकि धूप ले रही हूँ, गर्म पानी सेकाई कर रही हूँ और मालिश भी कर रही हूँ। तो ऐसे जैसे अंदर मान लीजिए हाफ स्लीव पहन के ऊपर से ये जैकेट वगैरह पहन लूँगी, ताकि जब मर्जी उतार के मालिश कर सकती हूँ। सूट टाइट पहनने में एक तो दिक्कत भी है और खोल के मालिश करने में आलस आ रहा है। कुछ भी नहीं मिला, एक जैकेट ऐसी शिरडी जाएगी तो येलो टाइप का थोड़ा सा था तो ले ली हूँ। तो बच्चे अभी छोटी है, अभी इसको कोई मतलब नहीं है। और अभी जैसे बड़ी बेटी को बोली है, ले लो, कोई बात नहीं, आप पहन लो। तो बस वो वो पिन उसको बाल में लगाने के लिए पिन दे दिए, पैकेट में वो मिल गया तो बस उसी से वो खेलने में लगी हुई है। तो यही सब लेके आए और मैं मतलब मेन मेरी ही दो तीन तीन सूट ले ली हूँ, सब फुल बाजू में ही है। तो बस अब एक ही बहुत बड़ा काम है कि वहाँ मतलब किस टाइप के हमें कमरा मिलेगा, सेपरेट कमरा मिलेगा या जनरल मिलेगा मतलब जनरल बाथरूम वगैरह होगा, तो कैसे वहाँ पर चेंज करूँगी? क्योंकि अभी तो जब सब लोग चले जाते हैं, बेटी भी, हस्बैंड भी तो मैं अपना सारा गेट बंद करके आराम से मतलब नहाती हूँ और फिर बाहर आके चेंज करती हूँ। या इतना दिन से तो मतलब एक डेढ़ महीना तो सोचिए मेरी बेटी, बड़ी वाली बेटी ही नहलाई थी और वो कपड़ा वगैरह भी सब वही चेंज की थी। लेकिन जब से प्लास्टर हटा है तो फिर उस दिन से फिर मैं अपना नहाना स्टार्ट कर दी हूँ। और ये नाइट सूट इसलिए ख़रीदी थी ताकि बेटी तो हमेशा रहती नहीं है तो बटन वाला है तो इस चीज़ को मैं आराम से पहन सकती हूँ। लेकिन ये सब सूट तो पहनना मेरे लिए मुश्किल होगा, वो भी अकेले में। तो बेटी फिर बोली, कोई बात नहीं नहीं मिल रहा है तो मैं आपको हेल्प कर दूँगी और पहना दूँगी, क्या करोगे? क्योंकि इतना दिन से जब भी मैं मतलब सोचिए मैं दस पंद्रह साल से जा रही हूँ शिरडी और वैष्णो देवी वगैरह तो बाईस साल से शादी के बाद से हर साल ही जाती हूँ। अभी लॉकडाउन की वजह से दो तीन साल से नहीं जा रही हूँ। तो भगवान की कृपा कहिए कि जब भी गई हूँ तो नए कपड़े हमेशा चार पांच जो भी हुआ ख़रीद के ही नया ही ड्रेस ली हूँ। तो इस बार फिर मैं सोची अब इतने सालों बाद जा रही हूँ तो नया ड्रेस मिल जाता तो अच्छा था। तो सभी का जैसे मैं अपना हस्बैंड के बड़ी बेटी, छोटी बेटी तो चलिए अब आई है तो वो सिलसिला फिर उसके साथ भी करना है जब तक भगवान ने चाहा। तो इसलिए सारा कुछ जो भी होता है, जहाँ भी जाती हूँ घूमने के बहाने, तीर्थ के बहाने नया कपड़े ड्रेस ले लेती हूँ। ये जूता बहुत ज़रूरी काम का चीज़ मुझे मिला क्योंकि मैं तीन साल से बाहर नहीं जा रही हूँ तो अभी मुझे घूमने का बहुत मन हो रहा है ताकि वेट जो गेन हो गया है वो मेरा वज़न कम हो सके। तो अब जूता ली हूँ और ट्रैक सूट वगैरह ली हूँ ताकि मैं पहन के बाहर घूमने जा सकूँ। ये बेटी दिखा रही है, अपना जूता खरीदी है और उसके स्कूल में उसी दिन वो था, मेला लगा हुआ था तो पहन के आ भी गई है। वही बाहर से ला के दिखाई कि देखो मैं अप, मैं अपना जूता भी दिखाऊँगी। वो अपना पर्स भी ली है। मतलब बहुत कम शॉपिंग हुआ। अभी बहुत से करने हैं। अब देखिए दो तीन दिन में डॉक्टर भी ओके नहीं कर रहे हैं तो मन भी नहीं हो रहा है शॉपिंग करने का। और तैयारी भी चल रही है। उम्मीद बहुत कम है कि अभी साईं बाबा के पास जा पाएंगे, लेकिन कोई बात नहीं, तैयारी कर लेते हैं और देखिए कब जा पाएंगे। और ये ट्रैक सूट ली हूँ, लेकिन जल्दी जल्दी बताई ना, इतना भीड़ था, चलते चलते बस पैसा देती थी, सामान लेती थी। आ, बोली तो थी कि भाई मेरे साइज़ का दीजिए, लेकिन थोड़ा सा टाइट हो गया है ये, मतलब चेन वाला ये सब मैं पहनती नहीं थी, लेकिन इस बार हाथ में प्रॉब्लम की वजह से ये सब मैं ख़रीदी हूँ ताकि मैं खुद अपने आप ही पहन सकूँ। बड़ी बेटी पे मैं कब तक मतलब डिपेंड रहूँगी। वैसे तो कर देती है, लेकिन वो ज़्यादातर कॉलेज में ही रहती है, फिर सर्दी है तो लेट नहाने का मन करता है, वो नौ बजे ही चली जाती है, तो इसलिए ये सब तैयारी तो कर रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा टाइट मिला है तो ये वाला तो लग रहा है फिर मेरी बेटी ही पहनेगी, मैं अपना फिर कुछ और ऑर्डर दूँगी। तो यही सब शॉपिंग थी और चल रही है तैयारी जो भी है। और देखिए बाबा की क्या मर्ज़ी है। आ, मन तो पूरा ही है हस्बैंड का और हम लोग को भी जाने का, लेकिन उम्मीद बहुत कम लग रहा है, क्योंकि मेरे हाथ में तो है प्रॉब्लम, लेकिन भगवान की इतना कृपा कहिए साईं बाबा का, जितना मेरा हाथ ठीक कर दिए हैं ना, जितना डॉक्टर ने बोला है छः महीने साल भर बेल्ट लगा के ही रहना होगा, करना होगा, उसके अकॉर्डिंग देखिए बहुत।